सभी लोग कहते हैं कि हमेशा साइकिल चलाना चाहिए। साइकिल चलाने से सेहत भी अच्छी होती है और आपको अच्छे भी रहते हैं, स्वस्थ भी रहते हैं। लेकिन आप साइकिल चलाते चलाते रिकॉर्ड भी बना सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। भैया हैं हमारे साथ। भैया आपका नाम?
मेरा नाम शिवेंद्र यादव है।
और भैया का नाम इस हुआ है इंडिया बुक्स ऑफ रिकॉर्ड में। आइए जानते हैं कि मतलब उन्हें क्या आइडिया है और किसने आइडिया दिया कि मतलब साइकिल चलाएं और रिकॉर्ड बनाएं।
मैंने अ, साइकिल यात्रा करी थी एक विदिशा से, विदिशा Madhya Pradesh से गुजरात द्वारका तक। ये यात्रा मेरी अ, अ, करीब 2400 किलोमीटर की रही। इस यात्रा को मैंने 16 दिन 23 घंटे में इस यात्रा को पूरा किया और इस रूट पर किसी ने भी ऐसी यात्रा नहीं की थी। यह एक साहसिक यात्रा रही और ये कम से कम समय में मैंने ये यात्रा पूर्ण की तो इंडिया बुक्स ऑफ रिकॉर्ड ने मुझे मेडल पहनाकर सम्मानित किया है।
और हम आपसे जानना चाहेंगे आपने किन किन परेशानियों का इसमें सामना किया?
इसमें परेशानी मुझे टेम्परेचर की सबसे ज़्यादा परेशानी हुई। गुजरात में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और इसमें एक परेशानी मुझे हवाओं की ज़्यादा हुई कि समंदर के पास आप जैसे जाते हैं तो वहाँ हवाओं का सामना करना पड़ता है। तो एक दिन में मैं करीब 18 घंटे साइकिल चलाता था और समंदर के पास 18 घंटे साइकिल चलाने के बाद भी मैं पैंसठ किलोमीटर चल पाता था मुश्किल से। और बाकी उन्हीं हवाओं ने मुझे वापस आते समय उन्हीं हवाओं ने सहायता दी, इसलिए मैंने इस यात्रा को दोनों तरफ से किया था, विदिशा से द्वारका और द्वारका से वापस विदिशा।
तो नाम लेके कैसा लग रहा है नाम आकर?
अच्छा लग रहा है कि भारत की एक जानी मानी किताब है इंडिया बुक्स ऑफ रिकॉर्ड, उसमें मेरा नाम दर्ज हुआ है तो बहुत अच्छा फील हो रहा है। और माननीय कलेक्टर महोदय उमाशंकर भार्गव जी ने मुझे इंडिया बुक्स ऑफ रिकॉर्ड का मेडल पहनाया था, क्योंकि ये मेरी इच्छा थी कि वो मुझे मेडल पहनाएं, क्योंकि जब मैं यहाँ से यात्रा करने के लिए जा रहा था तो मुझे हरी झंडी दिखाने के लिए माननीय कलेक्टर महोदय आए थे।
और आपके माता पिता को कैसा लगा ये सम्मान पाकर?
सभी को बहुत अच्छा लगा, माता पिता को भी बहुत अच्छा लगा। विदिशा में भी सभी लोगों ने कहा कि आपने विदिशा का नाम ऊंचा किया है और मुझे भी लगता है कि इससे विदिशा का काफ़ी नाम हुआ है और ये सब विदिशा के सभी लोगों का आशीर्वाद था जो मैं ये कर पाया।
इसके बाद आप किस रिकॉर्ड की तरफ जाना चाहेंगे?
अब इच्छा इंसान की कभी ख़त्म नहीं होती। अब मेरा रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए मैं सोच रहा हूँ, अभी उसकी प्लानिंग चल रही है।